बुढा बर्गत और टिम टिम व्रिक्ष नगेवल हमारी दैनिक आवश्यक्ताओं को पूरा करते हैं अपितु पशु पक्षियों को भी आश्रे प्रदान करते हैं इनके विनाश के साथ ही हमारा जीवन भी समाप्त हो जाएगा आएए इनके संरक्षण के भाव को प्रस्तुत करती इस कहानी को सुने और समझने का प्रयास करें एथी नन्वी टिम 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 सेट गोपाल दास के बगीचे में लगे बुढे बर्गत में बने कोटर में रहती थी टिम टिम एक प्यारी सी गिलहरी थी हमेशा उचलती कूती रहती और जट से बुढे बर्गत की सबसे उची डाल पढ़ जा बैठती थी कोटर में से बुढी गिलहरी माके अनेक बार पुकारने पर भी नीचे नहीं आती थी वो खुशी खुशी बर्गत पर पूरा दिन कूत फान मचा थी और बगीचे में जो भी फल मिलता उसे कुतर-कुतर कर खाती थी एक दिन सेट को पाल तास जो लकडी के बड़े व्यापारी थे अपने बगीचे में पुराने बुढे पेड़ों को कटवाने के लिए एक लकड़हारे को बुला लाए जैसे ही लकड़हारे ने बूढे बर्गत को काटने के लिए कुलहाड़ी उठाई वैसे ही टिम टिम अपने कोटर से बाहर निकलाई और रोने लगी टिम टिम बोली ये पूढा बर्गत तो मेरा घर है तुमेंसे मत काटो नहीं तो मैं और मेरा परिवार कहां रहेंगे लकड़ारे ने बोलती हुई कि लहरी पहली बार देखी थी वह यह देखकर आश्यरे चकित हो गया लकड़ारा बोला लेकिन प्यारी टिम टिम मुझे तो सेट ने कहा है कि मैं इस बुढ़े पेर को काट दू नहीं काटूंगा तो सेट मुझे पैसा नहीं देंगे दोनों सोच में पढ़ गए कि अब क्या करें इतने में बरगत पर घोसले में रहने वाली चिन्विन चुडिया आई और बोली तुम्हें तो अपने पैसों की चिन्ता है पर हम पक्षियों की सोचो हम कहां रहेंगे सारी बात कहकर वह भी रोने लगी इतने में खेलते खेलते गोपाल दास का बेटा टिंकू भी वहां आ पहुचा चिनमिन और टिम टिम को रोता देख उसने पूछा तुम दोनों क्यों रो रही हो ये लकड़हारा कुलहाडी लेकर यहां क्यों खड़ा है तब टिम टिम भोली देखो देखो ये लकड़हारा हमारे प्यारे बर्गत के पेड़ को काटना चाहता है फिर मैं और चिनमिन कहां रहेंगे तुम कहां जूला जूलोगे टिंकू बोला हाँ ये तो सही कह रही हो मैं और मेरे मित्र राघव, नीतू और रीता कहां जूलेंगे टिंकू चिनमिन और टिम्टिम ने मिलकर एक उपाय सूचा कि क्यों ना सभी बच्चे मिलकर टिंकू के पिताजी को एक पत्र लिखें सभी ने मिलकर गोपाल दास के नाम पत्र लिखा प्रिये गोपाल दास ची मैं टिंकू आपका पुत्र और मेरे मित्र चिनमिन चुडिया, टिम्टिम गिलहरी, राघव, रीता और नीतू हम सभी आपको बताना चाहते हैं कि प्यारे पेड हमारे लिए कितने लाबकारी है हमें विद्याले में बताया गया है कि पेडों के कारण ही वर्षा होती है पेडों के कारण ही प्रकृती का संतुलन बना रहता है इनके फल खाकर हम स्वस्थ रहते हैं ये हमें ऑक्सिजन देते हैं यदि ये नहीं होंगे तो हम बच्चे कहां जूला जूलेंगे चिनमिन अपना घोंसला कहां बनाएगी टिम टिम के कोटर का क्या होगा आप से हम सभी की यह प्रार्तना है कि आप बोड़े बर्गत को मत कट वाओ आपका बहुत बहुत धन्यवाद टिंकू और सभी मित्र चिनमिन ने कागस को मुह में दबाया और फटाफट उड़कर टिंकू के पिताजी को दे आई पिताजी ने बच्चों के इस कागस को पढ़ा और वे बच्चों के मन की बात को भाप गए उन्होंने लकड़ह को पेड काटने के लिए मना कर दिया पिताजी ने सभी बच्चों से कहा मुझे माफ कर दो मुझसे गलती हो गई अब मैं समझ गया हूं कि पेडों के बिना हम सब अधूरे हैं कहानी का मूलभाव एवं संदेश प्रकृती और जीवजन्दू हमारे सहायक हैं और इनकी रक् करम करता भी है